नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं Grow My India YouTube channel. एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष बकरी पालन की एक शानदार जानकारी के साथ। और दोस्त, अभी मैं पटना जिला सौरी प्रखंड के समीप मनकीपर गांव में हूं और यहां पर छः महीना पहले बकरी पालन की शुरुआत हुई थी और ब्लैक बंगाल बकरी जो हमारी बिहार की नेटिव ब्रीड है उसी से इन्होंने फार्मिंग की शुरुआत की है। शुरुआत जो हुई थी सोलह बकरी से हुई थी और एक ब्रीडर इन्होंने लिया था। अब बच्चे भी आने शुरू हो गए हैं और बिल्कुल ही गाँव के बाहर इनका फार्म है और कंप्लीट चराई पर ये रखते हैं। तो वो जो भाई हमारे बकरी पालन की शुरुआत करना चाहते हैं या कर रहे हैं या तो फिर बकरी पालन कर रहे हैं तो उनके लिए भी काफ़ी खास रहने वाली है आज की वीडियो। इनका अनुभव साझा करेंगे और कुछ गलतियां भी इनसे हुई है तो उन गलतियों के विषय में भी आपको आज की वीडियो में जानकारी मिलेगी। तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए आपकी मुलाकात करवाते हैं इस फार्म के ऑनर से जो हमारे साथ खड़े हैं। स्वागत है सर हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
आपका भी स्वागत है सर।
जो बकरी पालन की शुरुआत किए थे वो छः महीना पहले आपने बताया कि किए हैं और सोलह बकरी से आपने और वही ब्लैक बंगाल बकरी से पालन की शुरुआत की है।
हाँ
बकरी पालन में उतरने से पहले आप क्या करते थे?
सर, हम थे एनिमल हेल्थ वर्कर, साथ साथ एआई भी करते हैं, बस और साथ साथ प्रैक्टिस भी करते हैं।
हम्म।
तो बचे टाइम का सदुपयोग करने के लिए हमने बकरी फार्म सोचे कि इससे सटे रोजगार बकरी फार्म है
मिलता जुलता रोजगार है,
और जो टाइम है वो सदुपयोग रहेगा तो दो पैसा इससे भी आएगा।
यानी कि आप एआई वर्कर हैं, एनिमल हेल्थ वर्कर हैं, प्रैक्टिस भी करते हैं। तो जो समय आपका बच जाता है आपने सोचा कि इसको बर्बाद क्यों करें, वो आप निवेश करें बकरी पालन में, इसलिए आपने बकरी पालन की शुरुआत की। तो सोलह बकरी से आपने बकरी पालन की शुरुआत की थी ना?
ये सोलह बकरी एक बकरा
आ, कितना खर्च लगा उसमें?
टोटल लगा सर कि सोलह बकरी एक बकरा में साठ हज़ार रुपया।
साठ हजार में सोलह बकरी और एक बकरा आपने लेकर आया। तो कहाँ से लेकर आए थे वो सब? खरीदे कहाँ से थे?
सर अगल बगल गांव से
अच्छा अच्छा, अगल बगल गांव से।
और गांव से
तो प्रति नग की बात करें तो कितना पैसा लगा था आपको एक बकरी पर?
सोलह अड़तालीस है, साढ़े तीन हज़ार के आसपास।
एक बकरी की कीमत लगभग साढ़े तीन हज़ार के आसपास।
हाँ,
आ, ये फार्म जो देख रहे हैं हमारे दर्शक, आ, ये फार्म जो बनाए हैं तो इसमें कितना आपका खर्च गिरा और लंबाई चौड़ाई इसकी कितनी है?
इसका लंबाई सर है छब्बीस हज़ार, छब्बीस फीट और चौड़ाई है बीस फीट।
आ, कितना खर्च गिरा इस पर आपको?
इस पर सर घेरते उरते छा सब छावनी उवनी करते नब्बे हज़ार रुपया खर्च पड़ा सर।
तो नब्बे हज़ार खर्च पड़ा। तो इसमें आपने एक पक्का का ये रूम भी बनाया।
एक एक ईंटा का रूम बनाए और ऊपर से करकट छा दिए नब्बे हज़ार।
हाँ, अच्छा, टोटल मिलाकर नब्बे हज़ार, यानी कि साठ हज़ार बकरी के खरीद में और नब्बे हज़ार आपने लगाया फार्म के निर्माण में।
यहाँ टोटल डेढ़ लाख।
टोटल डेढ़ लाख में आपका फार्म शुरू हो गया।
हाँ सर।
तो ये जो बकरी है आपके पास, तो बच्चे आने शुरू हो गए हैं अभी बाकी है?
नहीं सर, बच्चा आना शुरू हो गया है, आठ बच्चा आ गया है।
आठ बच्चा आ गया है
हाँ, कुछ जनवरी में आएगा, कुछ फरवरी में आएगा।
अभी प्रेजेंट में आठ बच्चे आठ मेमने आपके फार्म में हैं।
हाँ हाँ सर, आठ बच्चे हमें में है,
तो छः महीने के दौरान ऐसा कुछ घटना जो नहीं घटना चाहिए था आपके साथ है?
नहीं घटा है सर,
भोजन का प्रबंधन जो है कैसा है आपके पास? क्या चराई पर रखते हैं, सेमी स्टॉल फीड पर रखते हैं या तो फिर स्टॉल फीड पर रखते हैं?
ना सर, सेमी स्टॉल फ़ीड चराई चराई पर भी रखते हैं और यहाँ भी उसको बचे हुए जिसको पेट नहीं भरा उसको गर्मा घास सुपर नेपियर उसको ला के देते हैं सर।
तो यहाँ पर देख रहे हैं सुपर नेपियर भी आपने लगा रखा है और काफ़ी बड़ा बड़ा है, तो इसकी क्या वजह है?
लाने में देर हो गया सर, बकरी फार बकरी लाने में देर हो गया, तब तक ही बढ़ गया,
अच्छा अच्छा, यानी कि बकरी लाने में देर हो गया, इस वजह से आपका ये नेपियर बड़ा हो गया। क्योंकि चूँकि आपने तैयारी पहले से ही कर रखी थी कि भाई कि हमको बकरी फार्म करना है, तो इसके पहले हरा चारा की व्यवस्था हम कर लें।
बड़ा हो गया जी हाँ। छः महीना पहले इसको हम कर लिए थे, लेकिन लाने में देर हो गया, इसी कारण इसका लंबाई बढ़ गया, तो फिर बड़ा दिखा देखा दिखाई पड़ रहा है।
अच्छा, तो सर आपने बकरी छः महीने पहले बकरी पालन की शुरुआत की है। बहुत सारे हमारे भाई फरवरी आने वाला है, उसमें बकरी पालन शुरू करेंगे, का, काफ़ी बढ़िया मौसम माना जाता है। तो आपने जो किया था तो किस तरह की तैयारी की थी?
सर जो भी बकरी फार्म या जो भाई जो भाई या तो खोले हुए हैं या तो खोलना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले वह प्रशिक्षण जरूर लें। हमको तो अनुभव था तो इसमें कूदे, फिर भी बहुत सारी चीज़ को नहीं जानकारी हुआ था, तो अगल बगल लोग से साथ लिए, तब आज तक तो कोई अप्रिय घटना मेरे पास साथ नहीं हुआ सर, नहीं घटी।
कोई अपनी घटना नहीं घटी। तो यानी कि जो भी बकरी पालन बकरी पालन की शुरुआत करेंगे तो सबसे पहले वो प्रशिक्षण ले ले, यही ना?
सबसे पहले सर,
उसके बाद फिर क्या करना होता है?
पहले सर प्रथम वो तीन महीना पहले हरा चारा के व्यवस्था कर लें, तब वह बकरी की शुरुआत करें, लावें। कारण कि वो आएगा और उसको भोजन चाहिए सुबह शाम, अब भोजन नहीं रहेगा तो आप काम नहीं बनने को है।
यानी कि तो हरा चारा जरूरी है सर,
सर हरा चारा बहुत ज़रूरी है सर। सो
अगर नहीं रहेगा तो कैसे चलेगा?
जो जिनके पास नहीं है व्यवस्था सर, तो खर्च बढ़ जाएगा सर। और हरा चारा मेरे देखे सर, अब मेरे पास हरा चारा है तो क्या कर शाम को सब सबके नज़दीक सौ सौ सर देते हैं, सौ सौ ग्राम खर्च है, और खर्च मेरे पास है नहीं।
यानी कि आपके कहे अनुसार जो भी बकरी पालन की शुरुआत करेंगे तो सर्वप्रथम उनको कहीं ना कहीं से प्रशिक्षण लेना पड़ेगा, उसके बाद फिर हरा चारा की प्रॉपर व्यवस्था कर ले। तीन महीना जब बकरी पालन करना होगा उनको सोच रहे होंगे तो उससे तीन महीना पहले ही बकरी हरा चारा की व्यवस्था कर ले, खेतों में लगा ले, ताकि बकरी जब आए तो आराम से उसको हरा चारा मिल सके।
पहले मिल सके
अगर नहीं ऐसा करेंगे तो फीड कॉस्ट ज़्यादा बढ़ेगा।
बढ़ जाएगा सर।
तो बकरी सुरक्षित रहे इसके लिए आप क्या करते हैं? क्योंकि ठंडी का मौसम है, बकरी आपके यहाँ भी कुछ अस्वस्थ बकरी मैं देख रहा हूँ, तो आप क्या करते हैं? कहाँ आपसे चूक हुई कि ये अस्वस्थ बकरियाँ हैं सब?
सर देखिए सर, वो चूँकि ये है कि हमने उसको ठंडी मौसम में गर्मा अथी जो बरसीमा घास है वो मैंने दे डाला, उसके साथ साथ और ध्यान नहीं दिए, पीपर का पत्ता ला के उसको डाल दे दिए, इसी कारण बढ़ गया उसका बीमारी। कभी भूल लो, मौसम को देखते हुए भोजन की व्यवस्था करें।
तो आप सुरक्षित रखें इसके लिए वैक्सीनेशन और डिवार्मिंग की प्रक्रिया अपनाते हैं?
हाँ सर, पीपीआर का वैक्सीन ज़रूर दिलावें, हमने मिला नहीं ब्लॉक से,
ब्लॉक के चक्कर में नहीं रहना है भाई मेरे,
तब हम मार्केट से ब्लैक से ला के पीपीआर का वैक्सीन लगा दिए।
ब्लैक से नहीं होता है, बहुत सारी कंपनियां अपने नाम से बेचती है, मार्केट में जैसे दवा मिलता है उसी तरह से वैक्सीन भी आपको मिलता है।
हाँ दवा ना सर सर।
वो हाँ, वो ब्लैक नहीं होता है, वो, वो <laughs> अवैध तरीका से नहीं है, वैध तरीका ही होता है। वहाँ पर बहुत सारी कंपनियाँ अपना बेचती है।
हाँ तो सर सटे जो मेडिसिन जहाँ से लाते हैं उन्हीं के यहाँ से पीपीआर का वैक्सीन लाए, या वैक्सीन तो बाकी है, ईटीटीटी का मैंने नहीं अभी तक लगाया है।
तो ये बताइए, जो बरसीम घास इन लोगों को देते थे, जिस वजह से नाक में पानी भी आ रहा है, तो काट करके तुरंत ला कर देते थे।
तुरंत ला के देते सर, और, और उसी में भी शाम के समय में ला देते थे।
हाँ दोस्तों, यही गलती अक्सर किसान करते हैं कि जो भी आप घास लेते हैं, कम से कम ठंडी के मौसम में इतना ज़रूर कीजिए कि जिस दिन आप लाएं उस दिन उस घास को अपने बकरियों को ना खिलाएं, उसको छोड़ दें, अतिरिक्त नमी उसकी निकल जाएगी, उसके बाद फिर बकरियों को देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है।
दो दोपहर के बेला में घास देना चाहिए सर, शाम के व्यवस्था स्थिति में नहीं, और हमने शाम को देते थे।
अच्छा, तो एक और चीज़ मैं देख रहा हूँ, जो आपका जो पक्का का जो बना हुआ है, ईंट का जो रूम आपने बनाया है, जब मैं प्रवेश किया तो काफ़ी अमोनिया गैस भरा हुआ था,
हाँ सर, उसमें जो होना चाहिए खिड़की, खिड़की होना चाहिए था सर।
खिड़की होना चाहिए था ना।
और ठंडी के मौसम में हम सोचे कि ठंडी भर समय काट लेते हैं ताकि हवा तंग ना करे, लेकिन खिड़की बहुत मस्त है सर।
तो यहाँ पर बहुत सारे हम मेरे पास भी कॉल आते हैं कि नेपियर घास हमको नहीं मिल पा रहा है, बिल्कुल ही प्रौढ़ आपके यहाँ डंठल हो चुका है, तो क्या अगर कोई भाई हमारे नेपियर लेना चाहें तो आपसे संपर्क कर सकते हैं?
हाँ सर, मेरे यहाँ ने, नेपे उनको हम ज़रूर सेवा करेंगे।
तो क्या रेट है उसका?
रेट सर एक रुपये गांठ गांठ
एक रुपये, यानी कि एक रुपये एक कट्ठा में कितने गांठ लग जाएंगे?
एक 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 कट्ठा में लग लग जाएगा सर करीब डेढ़ सौ गांठ,
यानी कि डेढ़ सौ रुपया में वो आप एक कट्ठा में वो अपना नेपियर लगा सकते हैं,
डेढ़ डेढ़ सौ गांठ में एक कट्ठा हो जाएगा।
यानी कि डेढ़ सौ रुपया में एक एक कट्ठा रुपाई वो कर सकते हैं सुपर नेपियर का, यही है ना?
हाँ हाँ सर,
तो चराई पर रखते हैं आप, आपने बताया, और यहाँ भी कुछ खिलाते हैं, तो यहाँ पर क्या खिलाते हैं?
यहाँ पर सब हरे चारा ला के देते हैं, हरे चारा ला के देते हैं।
अच्छा अच्छा, हरा चारा ही रख देते हैं। और दाना कितना देते हैं
दाना सौ ग्राम से डेढ़ सौ ग्राम तक एक बकरी पर।
एक बकरी पर? तो सौ से डेढ़ सौ ग्राम बक, एक बकरी पर दाना देते हैं, तो एक महीना में लैया कहे तो पर डे का कितना खर्चा आपका बकरी पर गिर जाता है?
वही जोड़ लीजिए सर, डेढ़ सौ डेढ़ डेढ़ सौ ग्राम कितना खर्च पड़ेगा?
ये डेढ़ रुपया
यानी कि डेढ़ रुपया में एक बकरी को आप पाल लेते हैं
पर दिन भर पाल लेते हैं, एक दिन का, एक एक दिन का।
एक दिन का। तो आपके यहाँ जो आठ बच्चे आए हैं, मेमने आए हैं, लोग कहते हैं कि बोले भाई ब्लैक बंगाल बकरी में दूध नहीं होता है, तो क्या वो जो मेमने आए हैं उसका पेट आपकी बकरी भर लेती है?
नहीं सर, नहीं भरती है।
तो क्या करते हैं उसके लिए?
उसके लिए दूध के भी इंतजाम करता करना पड़ता है सर।
यानी
इसलिए इसलिए सोच सक ब्लैक बकरी जरूर लाएं, लेकिन सोच समझ के लाएं। जिनका बाट हो वही बकरी ठीक है, और जिनका बाट नहीं है वैसा बकरी कभी नहीं लेना चाहिए। उसे
तो ब, तो आपने भी तो कुछ गलती की है खरीदारी में, कुछ बकरी आपकी अच्छी भी है तो कुछ बहुत ही ख़राब है।
बहुत ख़राब है सर।
हाँ, तो बकरी का चुनाव जो करेंगे हमारे किसान बंधु, उसका पैमाना क्या होना चाहिए?
सबसे पहले तो उनका बाट देखना चाहिए, थन।
बाट का मतलब क्या होता है? थन।
सबसे पहले थन देख लें कि वह दूध देगी, अपने बच्चे को पाल लेगी कि नहीं। और उसके साथ साथ सब ये ध्यान रखें कि वो बच अथी बकरी का जो हेल्थ है वह बकरी लायक है कि खसी पठरू लायक है। वो ऐसा पठरू जिसका बदन नहीं है वह दूध नहीं देगी, वो बच्चा नहीं पालेगी।
तो आप तो लगभग चार पाँच छः शायद बकरी आपके पास है, बाकी सब पठिया है। तो पठिया की खरीदारी आपने क्यों की?
सर मैंने खट्टा चखा तब तो बता रहे हैं आपको सर, खाएं तो कि मीठा है और वो निकल गया खट्टा।
क्योंकि संस्था के चक्कर में आ गए थे ना कि छोड़े कि भाई कमे का पैसा में वो बकरी आ जाएगी, खाएगी पिएगी बड़ी होगी फिर बच्चा देवे करेगी।
आ गए थे सर, आ जाएगी देवे करेगी।
लेकिन वहाँ पर ही आपकी गलती थी, क्योंकि आपको बकरी खरीदनी चाहिए थी और बड़े कद काठी की बढ़िया नस्ल, बढ़िया कद काठी की बकरी आपको खरीदनी चाहिए थी।
हाँ सर, लेकिन शुरू में हम चखे वो मीठा नहीं था। अब ना अनुभव हुआ जब बच्चा दी, एक भी बच्चा को पेट नहीं भरता, उसके लिए डेली दूध का इंतजाम करना पड़ता है। इसलिए सोच समझ के काम करें।
उसमें भी आपको खर्च गिरता होगा।
ये डेली खर्च गिरता है, डेली सौ एक दो किलो दूध लाना पड़ता है।
कितना दूध लाते हैं? यानी कि आठ मेमनों को पिलाने के लिए अलग से दो लीटर दूध की व्यवस्था करनी पड़ती है।
अलग से दो सौ रुपया डेली खर्च है।
सौ रुपया, तो काफ़ी महंगा पड़ जाता होगा।
हाँ, महंगा पड़ रहा है इसलिए।
तो दोस्तों यही सब बात है, चूँकि इन्होंने तो शुरू में बता दिया कि जब भाई बकरी पालन की शुरुआत करें तो सबसे पहले प्रशिक्षण ले लें, उसके बाद फिर हरे चारे की व्यवस्था प्रॉपर कर लें। और बकरी का जो चुनाव होता है तो ठीक है, बिहार में है तो ब्लैक बंगाल बकरी बेस्ट बकरी है, लेकिन उसमें भी सब बकरी फार्मिंग के लायक नहीं होती है। सौ में से अगर सेलेक्ट करेंगे तो चार पाँच ही बकरियां आपके लायक मिलेगी जिसका कद काठी बढ़िया हो, पेट वगैरह या आर्डर बढ़िया हो, तो चुन करके आपको लेना पड़ेगा। नतीजा आपके सामने है, इन्होंने भुगता भी है और आपको बताया भी कि क्या हुआ मेरे साथ, क्योंकि संस्था के चक्कर में पड़ गए, आज काफ़ी महंगा भी पड़ रहा है इनको। बकरियाँ काफ़ी बढ़िया है तो कुछ काफ़ी ख़राब है, तो संस्थे के चक्कर में ना पड़े, अच्छे कद काठी की बकरी लेंगे, बढ़िया रिजल्ट आपको मिलेगा। और साथ ही ब्रीडर भी आपके पास है वो बेहतरीन नहीं है,
हाँ सर, ब्रीडर है, बढ़िया नहीं है, बढ़िया ब्रीडर भी होना चाहिए सर।
तो वो बढ़िया नहीं है अभी तक, क्योंकि बकरी पालन पालन में अगर आपको सफल होना है तो बकरी तो अच्छी होनी ही चाहिए, साथ ही ब्रीडर का भी चुनाव बढ़िया करेंगे तभी तो आपके बच्चे भी जो मेमने आएंगे वो बेहतर होंगे, और बेहतर होंगे तभी तो आपको उसका कीमत मिलेगा।
हाँ, बेहतर बकरा के साथ साथ बढ़िया बकरी भी चाहिए। तो वो सबसे पहले उसका तरीका है कि उसका कमर जो है चौड़ा होना चाहिए बकरी का, शरीर भी अच्छा कद होना चाहिए, तभी ये आप इसमें सफल हो सकते हैं।
सफल हो सकते हैं।
लेकिन ऐसे सोचिएगा तो सफल नहीं होइएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों आपने सुना इनकी बातों से, छः महीने के दौरान जो भी इनकी इनके साथ गुजरा है, आप इन्होंने खुलकर बताया है और नेचुरल तरीके से बताया है, कोई लगा बजा करके नहीं बताया है। जो इन्होंने सीखा है, झेला है, वो साफ तौर पे आपको बताया है। तो बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और बहुत अच्छी बात इन्होंने बताई कि शुरुआत में दो तीन चीज़ तो आपने इन्होंने अच्छी बताई, थोड़ा सा <laughs> मिस्टेक इनसे हुआ है उसके विषय में अंतिम में इन्होंने बताया। तो आज की जानकारी दोस्त कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे तो बने रहिएगा Grow My India YouTube channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।